Hello friends, welcome back to my channel. So आज की इस वीडियो में हम सबको बताने वाली हूँ one piece princess cut blouse की stitching. तो इसकी कटिंग जो है मैंने कर ली है, अभी मैं आपको सिर्फ stitching दिखाऊंगी। तो यहाँ पे जैसे आप लोग देख सकते हो ये size है 34 की और जो प्रिंसेस कट की मार्किंग है वो भी मैंने लगा ली है। आप लोग इस तरह से देख सकते हो इसको। तो यहाँ पे मैंने डाट वगैरह, सॉरी जो मार्किंग वगैरह है वो मैंने कर ली है। तो अभी मैं आपको यहाँ पे डाट लगा के दिखाऊंगी किस तरह से आपको one piece प्रिंसेस कट बनानी है। तो यहाँ पे सेंटर मैंने डाट की मार्किंग कर ली है। आपको दिखा दूँ कि यहाँ पे मैं डाट कितने की लेने वाली हूँ। तो एक साइड से हाफ इंच और दूसरी साइड से हाफ इंच, यानी टोटल जो हमारी डाट होगी वो एक इंच की आएगी। तो इस तरह से मैंने मार्किंग कर दिया है और सेंटर को हमें इस तरह से पकड़ना है और जहाँ पे हमारा बस्ट पॉइंट आता है वहीं तक मैं stitching लूँगी। नीचे से आपको बराबर पकड़ना है और इस तरह से आपको stitching करते हुए जाना है। जितनी मार्जिन आपने लेना है, यानी लिया है उतनी ही आपको stitching लेनी है। तो यहाँ पे मैं बस्ट पॉइंट पे मैंने stitching जो है निकाल लिया है, यानी यहाँ तक ही मैंने stitching लगाई। और उसके बाद हम लोग आर्म होल से stitching शुरू करेंगे। तो यहाँ पे भी मैंने पॉइंट लगाया हुआ है, यानी मार्किंग किया हुआ है। तो उस मार्किंग को जो है मैंने सेंटर में रख दिया है और 0.25 की stitching लूँगी। तो ये टोटल जो stitching है मेरी हाफ इंच की आएगी, क्योंकि मैंने आर्म होल की तरफ से हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया है तो उसको मुझे कवर करना है। ज़्यादा नहीं stitching लेंगे, जितना मार्जिन लेते हैं उतना ही stitching आपको लेना है। ज़्यादा लेंगे तो फिर आपकी जो ब्लाउज़ है वो टाइट हो जाएगी। तो इस तरह से अभी जो stitching है उसको नीचे तक उतार लेंगे, यानी नीचे तक हम stitching लगा लेंगे जो हमने डाट लगाया था वहाँ तक। तो आप लोग देख सकते हो मैंने नीचे तक जो है stitching लगा ली है इस तरह से। और ये जो हमारी one piece प्रिंसेस कट है वो रेडी हो चुकी है एक साइड की। तो ये इस तरह से फ्लैट आएगी क्योंकि हमने बहुत ज़्यादा डांट नहीं लगाया हुआ है, लेकिन फिटिंग बहुत ज़्यादा अच्छी बैठती है फ्रेंड्स। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और यहाँ पे इस तरह से इसको भी हम लोग एक इंच की डांट लेगा लेंगे, दूसरी साइड के भी मैं आपको बता रही हूँ। तो नीचे से आपको बराबर पकड़ना है। उसके बाद यहाँ पे बस्ट पॉइंट पे मैंने मार्किंग लगाया, आप सबने देखा, तो वहाँ तक ही हमें stitching लगानी है। उसके बाद यहाँ पे निकाल लेंगे stitching को। फिर दूसरी आर्म होल की तरफ से हम लोग stitching लगाएंगे। तो यहाँ पे मैंने मार्किंग किया हुआ है, तो फिर भी आप सबको दिखाने के लिए मैंने और एक बार मार्किंग लगा ली है ताकि आप सबको पता चले। तो इस तरह से यहाँ पे हम अभी हाफ यानी सॉरी 0.25 की stitching लेंगे, यानी एक पैर की मार्जिन उतनी। तो ये टोटल हमारी हाफ इंच की stitching हो जाएगी। तो इसी तरह से हमें इसको stitching करना है और ये जो हमारी ये प्रिंसेस कट है वो कंप्लीट हो जाएगी। तो आप लोग देख सकते हो कि प्रिंसेस कट की stitching हमारी हो चुकी है। one piece प्रिंसेस कट इस तरह से दिखता है फ्रेंड्स। तो ये इसकी stitching हो चुकी है। अभी मैं आपको बैक साइड में डाट लगा के दिखाती हूँ। तो बैक साइड का पार्ट मैंने ले लिया है और यहाँ पर भी मैंने डाट के लिए मार्किंग किया हुआ है। तो इसी को मैं यहाँ पे मैंने एक इंच लिया हुआ है, तो उसी को कवर करते हुए मैं यहाँ पे डाट भी लगा लूँगी। तो जैसा हम लोग एक साइड के डाट लगाएंगे वैसे ही दूसरी साइड के भी हमें डाट लगा लेनी है।
तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जो डार्ट है वो मैंने दोनों साइड की लगा ली है बैक साइड के पार्ट में। अभी मैंने बैक साइड के पार्ट के सीधी साइड के ऊपर में मैंने अपने फ्रंट साइड के पार्ट को रख दिया है। तो दोनों जो पार्ट है वो आमने सामने होने चाहिए और उसके बाद मैं अपना शोल्डर जोड़ रही हूँ, यानी ब्लाउज का शोल्डर जोड़ रही हूँ। तो हाफ़ इंच मैंने मार्जिन लिया हुआ था तो मैं हाफ़ इंच की मार्जिन लेते हुए यहाँ पे स्टिचिंग कंप्लीट कर रही हूँ। दो, यहाँ पे दोनों साइड की मैंने जो शोल्डर है वो मैंने जोड़ लिए है और यहाँ पे मैं डबल स्टिचिंग ले रही हूँ। हर जगह हमें डबल स्टिचिंग ही लेनी है, क्योंकि अगर आप कस्टमर का सिल रहे हो तो आपको अच्छा ही सिलना चाहिए। तो इस तरह से हमारी जो ब्लाउज है हमने शोल्डर जोड़ लिया है। अभी हमें स्लीव्स लगानी है तो उससे पहले हम लोग अपने ब्लाउज को चेक करेंगे कि ये बिल्कुल सही है कि नहीं। तो इस तरह से आपको बराबर से रखना है दोनों आगे और पीछे के पार्ट को और आर्म होल की तरफ़ से देखना है कि ये बिल्कुल बराबर है कि नहीं, क्योंकि काफ़ी बार जो है यहाँ आर्म होल में हमारा जो पार्ट्स है आगे पीछे होते हैं तो हमारा जो स्लीव्स होता है वो भी आगे पीछे हो जाते हैं। तो इसलिए आपको ये देख लेना है और जितना भी एक्स्ट्रा होता है उसको कटिंग कर लेना है। जैसे आपने मुझे देखा कि मैंने कटिंग किया जितना भी एक्स्ट्रा था तो दूसरी साइड भी हमें वैसे ही चेक करना है। तो मैंने दोनों साइड जो है मैंने चेक कर लिया है और मैं अभी स्लीव्स लगाऊँगी। तो स्लीव्स हमेशा फ्रंट साइड का पार्ट फ्रंट साइड में रहेगा और बैक साइड का पार्ट बैक साइड का पार्ट में रहेगा। तो उसके बाद जितना हम स्लीव्स में मार्जिन ऐड करते हैं उतनी ही हम लोग यहाँ पे स्लीव्स को जोड़ने में उतनी ही स्टिचिंग लेते हैं। और ये वाला जो कॉलर है मैंने इसका अलग से वीडियो बनाया हुआ है स्टिचिंग का कि किस तरह से आप इस तरह का कॉलर लगा सकते हो। अगर आप सबने नहीं देखा है और देखना चाहते हो तो देख सकते हो आप सब। उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी यानी पहले ही मैं डाल चुकी हूँ। तो इसी तरह से हमें स्लीव्स को यहाँ पे हमने लगा लिया है। और दूसरी साइड की जो हमारी स्लीव्स है वो भी हम लोग इसी तरह से लगा लेंगे। तो दोनों स्लीव्स हमें सेम ही लगानी है। और फ्रेंड्स यहाँ पे आ, जो फिटिंग की सिलाई होगी वो मैं आपको यहाँ पे नहीं दिखाऊँगी। मैं स्लीव स्टिप स्लीव्स की जॉइंट ही आपको बता रही हूँ क्योंकि जो फिटिंग की यानी फिटिंग जो है वो मैं साइड में हुक लगाने वाली हूँ तो उसका मैं वीडियो अलग से आ, मैंने डाला हुआ आप लोग देख सकते हो। तो साइड पे हुक किस तरह से लगाते हैं उसका मैंने वीडियो डाला हुआ है उसी में मेरे फिटिंग भी दिखाई हुई है तो इसलिए मैं इसमें फिटिंग नहीं दिखा रही हूँ। आप नॉर्मली जैसे हम लोग ब्लाउज़ फिटिंग करते हैं वैसे ही आपको फिटिंग करना है। सो अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो आज के लिए बस इतना ही।